नमस्कार दोस्तों एक पर फिर से आप सभी दोस्तों का आपके अपने यूटूब चैनल यूट वीडिवी पर बहुत बहुत सौबत है दोस्तों आज जो दिन भर की बड़ा बड़ी खबरें मुख्य समाचार सामने निकल के आ रहे हैं दोस्तों एक एक करके चलेंगे तमाम बहुत बड़ी अप्रियर साम तक आगे इसी वीडियो के मातन से पहुँचाएंगे सभी मुख्य समाचार हैं ये वो खबर हैं जो कोदी मीडिया आप तक नहीं पहुँचाता है इसलिए सभी खबरों को जानने के लिए लगातार हमारे साथ आटी इसी वीडियो में बने र किसानों के समर्थन में कमेट जरूर कीजिएगा जय जवान जय किसान दरा सा दोस्तों पहली बड़ी खबर जान लेते हैं सुप्रीम कोट ने सर्तों के साथ यूपी पंचाय चुनाव की मतगड़ना की दी है इजाजत कहा ध्यान रहे प्रोटोकॉल का हो पूरा पालन आप लोगों को बताते चलें सुप्रीम कोट ने यूपी पंचाय चुनाव में काउंटिंग की इजाजत दी है और कहा है कि काउंटिंग का जो भी प्रोटोकॉल हमारे सामने रखा गया उसका पूरा पालन होना चाहिए काउंटिंग सेंटर के बाहर सक्त कर्फियो हो और विजय रैली ना निकाली जाए किसी भी कीमत पर यह यहां पर आदे शारी कर दिया है सुप्रीम कोट ने अगली बड़ी ख़बर आप लोगों को बताते चलें कुछ हक्तों के लिए बंद करो देश तभी सुधने के हालाथ अमेरिकी डॉक्टर ने दे दी है भारत को सलहा आप लोगों को बताते चलें भारत में कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर जिस तरह से तांड़म मचा रही है वहाँ वेहधी जिंता जनका इस चेन को तोड़ने के कुछ हक्तों के लिए देश को तदकाल बंद करने की जरूरत है लॉकडाउन लागू करने से कोविड पर बहुत हद तक नियंतरन पाया जा सकता है यहाँ बात अमेरिकी राश्टर पती जो बाइडन परशासन के मोग है जिके सासलहगा डॉक्टर एंथनी एस फॉसी ने कह है डॉक्टर फॉसी ने कहा है कि भारत में जिस परकार कोरोना संक्रमन का फैलाव लगातार जारी है लोग अस्पतालों में या उपसीजन और बेड के लिए परिसान हो रहे है दवाओं की कालावा जारी हो रही है लोग पूरी तरह से बेबस नजर आ रहे है लोगों को इस समय के लिए लॉकडाउन लगाने की जरूरत है ये यहाँ पर सलहा दी है भारत को अमेरिकी डॉक्टर ने देख सकते हैं बड़ी खबर है आप लोगों की क्या कुछ राय है इस खबर पे जरूर बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में अगली बड़ी खबर की तरफ चलते हैं किसान नेता बोले जिन्हें अस्पतालों में बेड़ ना मिले वो विधायकों और सांसदों के घरों में जाकर के डेरा डाले आप लोगों को बताते चले भारत में जब कोरोना संक्रमर की दूसरी लहर ने दस्तक दी तो केंदर सरकार ने इसे गंभीरता से बिलकुल भी नह लिया जिसका नतीजा यहां निकला कि आज इस घातक मामारी की विजह से लाखों लोगों की मौत हो चुकी है हर दिन भारत में तीन लाख से भी जादा कोरोना संक्रमर के मामले लगतार सामने निकल के आ रहे हैं तो वहीं भारत के कई अस्पतालों में आक्सीजन और वैक्स अक्सीजन नहीं मिलती है तो वे अपने विधाय को और संसदों के घरों में जाकर के डेड़ा डालें तो वहीं सायुक्त किसान मोर्चा के किसान नेता दर्सन पाल ने भी इस मामले में भाजपा को ही सीधे तोर पर जिमिदार ठहराया है कोरोना फैलाने के लिए केंदर सरक को आड़े हातों लिया है किसान नेता उने अगली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें अमेरिका राहा सामगरी सीधे राज्यों को भेजेगा केंदर सरकार को नहीं जी हां दोस्तों आप लोगों को बताते चलें अमेरिका ने बड़ा फैसला किया है जो भी अमेरिक मदद करेगा वो सीधे ही राज्य सरकारों को मदद पहुंचाए जाएगी अमेरिका की तरफ से क्या यहाँ इस बात का संकेत है कि मोधी पर पूरा भरोसा नहीं कि वे भाजपा वा गैर भाजपा राज्यों के भी इचर राजनिती नहीं करेंगी राहत समगरी पहुंचाने मे अमेरिका को भी पता है कि हमारी केंदर सरकार का मुखिया एक बाइमान इनसान है तो वहें दोस्तों अगली बड़ी खबर जान लेते हैं मुंबाई के पूर्व पुलिस अपसर का बड़ा दावा पीम ने कुआ के राजपाल के लिए नामित किया है पूर्व चुनाव आयूगत सुनील अरोडा का नाम यहां दोस्तों आप लोगों को बताते चलें सुनील अरोडा अकपर यहां पर लगातार पियमोदी के पक्च में ही काम करने के आरोप लगते रहे हैं आप लोगों को बताते चलें सियासी हलकों में अरोडा को राजपाल बनाए जाने की बाते कुछ दिनों से लगतार चल रही थी तो वहीं एक अकबार में लेख में लिखा गया था कि अरोडा को कोगा का राजपाल नामित किया जा सकता है तो वहीं इस खबर के सामने आने के बाद कई लोगों ने यहाँ पर प्रधान मंतरी मोदी पर निसाना सादा है उन्हीं में एक नाम है कॉंग्रेस पार्टी की नेता अभिशेक मनुस सिंग भी का उन्होंने टूइट किया है कि बिल्कुल चिंता करते हैं प्रधान मंतरी मोदी जी मुख के चुनाव आयूत को कोवा का राजपाल नामित किया है कौन कहता है कि प्रधान मंतरी फिक्र नहीं करते हैं सवाल यहाँ है कि वे किसकी फिक्र करते हैं और क्या फिक्र करते हैं सीधे सरकार के दावों की पोल खोल रहे हैं बीजेपी के विधायक और सामसादा आप लोगों को दोफ्तों बताते चलें उत्तर प्रदेश में कोरोना वारस में अभूत पूर्व उच्छाल देखने को मिला है बढ़ते कोरोना के मामलों के चलते यूपी देश के सबसे खराब काली की विफलताओं को लेकर के लगातार सवाल उठा रहे हैं बीजेपी के विधायक और सामसाद लगातार सियम और प्रसासन को पत्र लेकर के अपनी नाराज़ की जाहिर कर रहे हैं ये पत्र सोसल मीडिया पर भी बाइरल हो रहे हैं प्रसिनिधी अपने बयान चारी कर र है कि यूपी बीजेपी इकाई में सब कुछ ठीक नहीं है दरासा दोस्तों कानूर मंत्री भरजेस पाठक सबसे पहले ऐसे निर्वाचे सदसे थे जिनोंने राज्य सरकार को पत्र लिखा उन्होंने पत्र में लिखा कि किस तरहें लखनाव में बेड ऑक्सीजन और इलाज न इतनात की बोल एक और बड़ी कबर आप लोगों को बताते चलें देश में 20 मई तक अपने पीक पर पहुँच जाएगी कोरोना की दूसरी लहर रिपोर्ट में हुआ है बड़ा खुलासा आप लोगों को बताते चलें देश में चारी कोरोना वारस संकर्मन अभी और बढ़ रिपोर्ट कहती है कि तब तक देश में कोरोना के एक्टिव मामले 36 लाग का आंकड़ा पार कर जाएंगे तो वहीं रिपोर्ट में उमीद जताई गई है कि इसका सबसे बुरा दौर माई के तीसरे हफते तक यहां पर खतम हो जाएगा उसके बाद कोरोना यहां पर धीमा पढ़ सकता है यह SBI Research Report में दावा किया गया है एक और बड़ी ख़बर आंप लोगों को दोस्टों बताते चलें और देश में COVID-19 मामलों की वर्तमान बढ़ोतिर से निपटने के लिए समर्थन और सहायता परदान करने की पेस्यस की है आप लोगों को खबर के अनुसार बताते चलें राश्ट्र पती ने भारत में COVID-19 महामारी पर प्रदान मंतरी मूदी को समीदना संदेश भेजा है बीजेपी विधायक की सियम सिवराज को खरी-खरी वर्चुल मीटिंग के तमासे से कुछ भी नहीं होगा आप लोगों को बताते चलें मद्द प्रदेश की महर से बीजेपी के विधायक नाराण तिरपाठी ने अपनी ही पाठी की सरकार पर जोड़ा नमला बुला है नाराण तिरपाठी ने कोरोना काल में मद्द प्रदेश सरकार के काम करने के तरीके पर सवाल उठाते हुए मुख्यमंत्री सिवरासी चौहान को एक पत्र लिखा है पत्र में नारायन तिरपाधी ने लिखा है कि मद्ध प्रदेश के लोगों के लिए धवाई वेंडिलेटर बेड और ऑक्सीजन की विवस्था की जाए यहाँ पर आप लोगों को बताते चलें उन्होंने आगी का है कि वर्चुल मीटिंग के तमासे से कुछ भी नहीं होने वाला है जमीनी इस तर पर काम करना ही पड़ेगा बीजेपी सरकार को यह यहाँ पर तोटू कहना है बीजेपी के ही विधायक का दरासब दोस्तों आप लोगों को बताते चलें यमपी की सिवराज सरकार लगातार अपनो के ही निशाने पर है विपच्च तोन पर निशाना साध ही रहा है लेकिर बीजेपी के कई नेता अब यहाँ पर सिवराज इंचाहान की कार पड़ाली पर सवाल खड़े कर रहे हैं एक और बड़ी खबरा जान लेते हैं दूस्तों मुंबाई की मेर ने की है हाथ जोड़ करके अपील डबल मास्क पहने वे बजहे घर से बाहर ना निकले आप लोगों को बताती चलें कोरोना के विस भोटा कोते हालात को देखते हुए मुंबाई की मेर किशोरी पेड़नेकर ने लोगों से हाथ जोड़ करके अपील की है कि वे घर से बाहर बिलकुल भी ना निकले डबल मास्क पहने मेर किशोरी पेड़नेकर के अलागा मुंबाई महानगर पालिका ने भी अपने ट्विटर हैंडल से डबल मास्क लगाने की अपील की है इस अपील में कहा गया है कि चहरे पर पहले सूती मास्क लगाएं और उसके अंदर सर्जिकल मास्क लगाएं यह यहाँ पर दोस्तों आज की तमाम बेहत बड़ी खबर सामने निकल के आई है जो हमने आप लोगों तक पहुचाई है यो एंड वीडिवी के माध्यम से इन खबरों पर आप लोगों की क्या कुछ राया है ज़रूर बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजेगा तक आप सभी के दोस्त भी इन खबरों को जान सके और अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को नहीं किया है तो लाल कलर के बटन को दबाकर के चैनल को अभी फ्री में सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रू दबाईए के दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत